हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे सीजीएल दो हज़ार इक्कीस बाईस परीक्षा में पूछे गए इंपॉर्टेंट GK QUESTIONS के बारे में, जो कि आपके हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और ये सभी लेटेस्ट पैटर्न पर बेस्ड क्वेश्चन है। और इस समय आपका CHSL का एग्जाम भी चल रहा होगा, क्योंकि 24 से ये एग्जाम स्टार्ट थे, तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चन हमको देखने को मिल रहे हैं जीके के हर एक सेगमेंट से। और इसमें जो एनालिसिस है वो तो हम नहीं कर सकते, बट आपको इतना ज़रूर बता सकते हैं कि जो STATIC GK का वेटेज है वो इस बार काफ़ी ज़्यादा हमको देखने को मिल रहा है। जैसे कि जो भी ART & CULTURE से रिलेटेड क्वेश्चन है, यानी जो भी हमारे इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स हैं या इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म है, उनसे क्वेश्चंस ज़रूर पूछा जा रहा है। और साथ ही साथ जो अवार्ड्स हैं या जो भी अदर फैक्टर STATIC GK से रिलेटेड, वो सभी यहाँ पर पूछे जा रहे हैं। तो आपको अच्छी तरीके से इन क्वेश्चंस को पढ़ना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। और आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो है घरेलू का वैज्ञानिक नाम कैनिस ल्यूपस फेमिलेरिस है। तो यहाँ पर आपको बताना है किसका नाम कैनिस, यानी किसका वैज्ञानिक नाम, किस जीव का वैज्ञानिक नाम कैनिस ल्यूपस फेमिलेरिस है। तो यहाँ पर सही आंसर होगा कुत्ता, यानी जो डॉग है उसी का वैज्ञानिक नाम होता है कैनिस ल्यूपस फेमिलेरिस। तो ये बायो से रिलेटेड क्वेश्चन था। और एक बार देखिए जिस क्वेश्चन की हम बात कर रहे थे वही क्वेश्चन आ गया, यानी कि डांस फॉर्म से रिलेटेड। तो आपने देखा भी होगा इस जो यानी अभी जो सीजीएल का एग्जाम हुआ अप्रैल 2022 में, तो उसमें भी हर एक शिफ्ट में आपको डांस फॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चंस जरूर देखने को मिलेंगे। या तो आपसे डांस फॉर्म पूछा जाएगा या तो आपसे फेस्टिवल पूछा जाएगा, इंपॉर्टेंट फेस्टिवल के बारे में पूछा जाएगा। तो यहाँ पर देखिए कहा गया निम्न में से मिनिकॉय द्वीप का एक लोकप्रिय लोक नृत्य कौन सा है। तो आपको बताना है मिनिकॉय द्वीप में किया जाने वाला लोक नृत्य। देखिए बेसिकली हमसे जो स्टेट होते हैं, यानी ये या तो आपको नृत्य दे दिया जाएगा और राज्य पूछा जाएगा, या तो आपको राज्य दिया जाएगा और लोक नृत्य पूछा जाएगा। तो यहाँ पर आपसे मिनिकॉय द्वीप के लोक नृत्य के बारे में पूछा जा रहा है। सबसे पहले बात करें अगर हम मिनिकॉय द्वीप के बारे में, तो ये कहाँ स्थित है। देखिए जिस प्रकार से लक्षद्वीप कई सारे द्वीपों का समूह है, जिस प्रकार से हमारा अगर हम भारत के पूर्वी साइड बात करें तो वहाँ पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह है और यहाँ पर लक्षद्वीप स्थित है हमारा। केरल से जब आप जाएंगे पश्चिम की तरफ तो यहाँ पर लक्षद्वीप कई सारे द्वीपों का समूह है, तो उसी में एक द्वीप आता है मिनिकॉय द्वीप, यानी लक्षद्वीप के समीप स्थित है और लक्षद्वीप के समीप स्थित है। तो इसी से आपको ट्रिक से याद रखना है। इसका जो सही आंसर है वो है लावा नृत्य। तो जो लावा नृत्य है ये मिनिकॉय द्वीप समूह में किया जाने वाला नृत्य है। अगला क्वेश्चन है कोटेश्वर जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है। तो आपको बताना है जो कोटेश्वर जल विद्युत परियोजना है, जल विद्युत परियोजना का मतलब आप वहाँ पर डैम बनाकर बिजली का उत्पादन करना, उसे ही हम जल विद्युत परियोजना कहते हैं। तो देखिए जो कोटेश्वर डैम है ये कहाँ पर बना हुआ है, यानी किस नदी पर बना हुआ है। तो यहाँ पर सही आंसर होगा भागीरथी रिवर, जो कि आपकी उत्तराखंड से रिलेटेड है। यानी भागीरथी रिलेटेड से कई सारे फैक्ट हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करें कोटेश्वर डैम के बारे में, तो ये कहाँ स्थित है, यानी जल विद्युत परियोजना कहाँ स्थित है, तो जो हमारा टिहरी डैम बना हुआ है उससे 22 किलोमीटर दूर ये जल विद्युत परियोजना स्थित है। टिहरी डैम जो कि भारत का सबसे ऊंचा बांध है और ये भी बना हुआ है भागीरथी रिवर पर ही, यानी भागीरथी और यहीं पर भेलांगना रिवर, इन दोनों के संगम पर, यानी ये जो नदियां जहाँ पर मिलती हैं दोनों नदियां, उसी पर बना हुआ है टिहरी डैम और ये भी उत्तराखंड में स्थित है। और भारत का सबसे ऊंचा डैम अगर आपसे पूछा जाए तो वो है हमारा टिहरी डैम। उसके अलावा भागीरथी और अलकनंदा, भागीरथी और अलकनंदा कहाँ पर मिलती हैं, तो ये मिलती हैं देवप्रयाग में और जन्म होता है गंगा नदी का। तो गंगा नदी का जो जन्म है वो भी होता है भागीरथी और अलकनंदा के मिलने से। और ये दोनों कहाँ मिलती हैं, ये मिलती हैं देवप्रयाग में और वहीं से फिर गंगा का निर्माण होता है। तो ये कई सारे फैक्ट हैं रिलेटेड टू भागीरथी रिवर, आपको याद रखने। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस वर्ष में भारतीय सेना ने गोवा को पुर्तगालियों से मुक्त कराया था? गोवा जिसे कि आप आज आप एक पूर्ण राज्य के रूप में जानते हैं और अपने सुंदर बीचेस के रूप में जानते हैं, यानी काफ़ी सारे सुंदर बीच हैं, गोवा रोज लोग वैकेशन के लिए जाते हैं। तो वो गोवा पुर्तगालियों के कब्जे में रहा, यानी हमारा देश तो आज़ाद हो गया 1947 को, लेकिन जो गोवा है वो यहाँ पर पुर्तगालियों के ही अंडर में रहा, यानी यहाँ पर दूसरे का ही शासन रहा कब तक, और वो रहा था 1961 तक। तो 1961 तक, 1947 से 1961 तक गोवा में पुर्तगालियों ने ही राज किया। और इसका प्रमुख कारण था क्योंकि अगर हम बात करें अपने इतिहास के बारे में, इतिहास जब हम देखते हैं तो वहाँ पर जब विदेशी कंपनियां भारत आई तो सबसे पहले पुर्तगाली ही आए थे, यानी 1500 के आसपास चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में यहाँ पर वास्को डी गामा भारत में आता है और वो एक पुर्तगाली था। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि पुर्तगाली भारत कब आए थे, तो चौदह सौ अट्ठानवे में आए थे। उसके बाद अंग्रेज आए और मोस्टली हमने देखा अंग्रेज़ों का ही वर्चस्व रहा भारत में और उन्होंने कई सालों तक शासन किया। तो यहाँ पर एक सवाल उठता है कि क्यों अंग्रेज़ों के आने के बाद भी पुर्तगाली भारत में ही बने रहे, क्योंकि जैसा कि आपने देखा फ्रांसीसी आए, डेनिश आए, डच आए, लेकिन वो सभी अंग्रेज़ों से हार कर यहाँ से चले गए, यानी अंग्रेज़ों ने उन्हें हरा दिया और वो यहाँ पर सर्वाइव नहीं कर पाए। लेकिन पुर्तगाली क्यों सर्वाइव कर गए, तो इसका भी आंसर आपको मिलेगा जब आप हिस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे, मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ेंगे। तो वहाँ पर क्या होता है कि जो पुर्तगाली थे उन्होंने मैरिज अलायंस कर लिए अंग्रेज़ों के साथ, तो फिर इनमें आपस में समझौता हो गया और अंग्रेज़ों ने पुर्तगालियों को गोवा दे दिया था कि आप इस एरिया में शासन कर सकते हैं, यानी इस एरिया में आप रह सकते हैं। और वैसे भी उनके मैरिज अलायंस हो गए थे तो वहाँ पर इनसे लड़ाई की कोई बात ही नहीं थी, इसीलिए पुर्तगालियों से कोई भी युद्ध अंग्रेज़ों का नहीं हुआ। और ये भारत की आज़ादी के बाद तक भी भारत में ही बने रहे। फिर 1961 में ऑपरेशन विजय के अंतर्गत, यानी भारतीय सेना के द्वारा एक ऑपरेशन चलाया गया, ऑपरेशन विजय, और इसके अंतर्गत 19 दिसंबर 1961 को गोवा को पुर्तगालियों के यानी पुर्तगालियों से मुक्त कराया गया। लेकिन अगर हम बात करें गोवा की, गोवा मुक्ति दिवस काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी डेट है। गोवा मुक्ति दिवस वो कब मनाता है, यानी गोवा अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है 30 मई को, और उसका भी एक कारण है क्योंकि 30 मई 1987 को गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था। तो ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जा चुका है, तो आपको याद रखना था 19 यानी याद रखना 1987 में गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया, और जब ये पुर्तगालियों से आज़ाद हुआ 1961 में, तब इसको एक यूनियन टेरिटरीज बनाया गया था, और फिर 1987 को इसको पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। इसीलिए 30 मई को गोवा अपना यानी स्वतंत्रता दिवस मनाता है। तो ये थी गोवा के मुक्त होने की पूरी कहानी। अब बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद समानता के अधिकार से संबंधित है, यानी समानता का अधिकार देता है। तो बात करें अगर हम मौलिक अधिकारों की, तो जो भी मौलिक अधिकार हैं वो आर्टिकल 12 से आर्टिकल 35 तक आपको देखने को मिलेंगे, और ये संविधान के भाग तीन में दिए गए हैं और इनको अमेरिका के संविधान से लिया गया है। तो ये तीन काफ़ी कॉमन बातें इनके बारे में आपको याद रखना है। और यहाँ पर सही आंसर है 14 टू 18, यानी आर्टिकल 14 से आर्टिकल 18 के अंतर्गत जो भी समानता से संबंधित बातें हैं वो की गई हैं, यानी आपको समानता का अधिकार दिया गया है। जैसे कि आर्टिकल 17 में अस्पृश्यता का उन्मूलन, यानी जो भी छुआछूत है उसको यहाँ पर हटाया जाए, उसका उन्मूलन किया जाए, और विधि के समक्ष समता, विधि के समान समता, इन सभी का वर्णन आर्टिकल 14 से 18 के बीच में किया गया है। और आर्टिकल 15 काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसमें क्या है कि आप किसी भी व्यक्ति से धर्म, जाति, लिंग आदि के बेस पर, यानी वहाँ पर आदि के बेस पर उससे वो नहीं कर सकते, यानी उसका हनन नहीं कर सकते। इन सभी बेसिस के आधार पर उन्हें भी किसी भी कार्य से रोका नहीं जा सकता। आर्टिकल 15 काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यानी उनसे आप भेदभाव नहीं कर सकते धर्म, जाति, लिंग आदि के आधार पर। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, आर्टिकल्स हैं। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी मध्य और दक्षिणी भारत के अर्ध शुष्क क्षेत्रों की मुख्य खाद्य फसल है? यानी हम अगर अब बात करें जो भी हमारा मध्य भारत है, उसके अलावा दक्षिणी भारत है, उसके जो अर्ध शुष्क क्षेत्र हैं उनकी मुख्य खाद्य फसल कौन सी है? तो वो है ज्वार की खेती। तो ज्वार की खेती इन एरिया में आपको देखने को मिलेगी मध्य और दक्षिणी भारत के अर्ध शुष्क क्षेत्रों में। अगला क्वेश्चन है, सिकंदर, यहाँ पर सिकंदर नहीं होगा, सॉरी, यहाँ पर सिकंदरा होगा, थोड़ी सी मिसप्रिंट हो गई है। तो सिकंदरा में सम्राट का मकबरा है, यानी किस सम्राट का मकबरा है सिकंदरा के अंदर, ये आपको बताना है। तो ये सभी मुगल सम्राट दिए हुए हैं, शाहजहां, अकबर, जहांगीर और हुमायूं। तो बात करें अगर हम शाहजहां की, तो जो शाहजहां का मकबरा है आप सभी जानते हैं आगरा में स्थित है। जो आगरा का ताजमहल है वहीं पर शाहजहां और उसकी पत्नी मुमताज महल को दफनाया गया है, यानी वहाँ पर इनकी कब्रें बनी हुई हैं, जो कि एक मॉन्यूमेंट है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स भी है।
और उसके अलावा बात करें अगर हम अकबर की तो यहाँ पर सही आंसर होगा अकबर, यानी अकबर का ही मकबरा स्थित है सिकंदरा में। उसके अलावा बात करें अगर हम जहांगीर की तो जहांगीर का जो मकबरा है ये स्थित है आपका लाहौर में, और हुमायूं का मकबरा स्थित है दिल्ली में। और हुमायूं का मकबरा एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स भी है और, और मुगल कला का एक अद्भुत अविश्वसनीय अगर हम बात करें तो एक आर्किटेक्चर वहाँ पर दिखाई पड़ता है, क्योंकि हुमायूं का मकबरा एक पर्यटन स्थल भी है, यानी वहाँ पर लोग घूमने भी जाते हैं, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स का दर्जा भी इसको दिया गया है। तो ये भी आपको याद रखनी। तो सभी मुगल शासकों के हमने मकबरों के बारे में यहाँ पर देखा। अगला क्वेश्चन है नॉर्थ ईस्ट कैनियंस और sea mount marine national monument कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा अटलांटिक महासागर। तो देखिए पांच हमारे बड़े महासागर हैं और इन्हीं में एक है अटलांटिक महासागर और इसी में स्थित है नॉर्थ ईस्ट कैनियंस और sea mount marine national monument. अगला क्वेश्चन है सिल्ट एक नवपाषाणकालीन क्या है? मकबरा है, घर है, उपकरण है या एक कलश है? तो आपने देखा होगा कई सारे जो पुरापाषाण काल है, नवपाषाण काल है, इसमें कई सारे हथियार मिले, विशाल स्नानागार मिला मोहनजोदड़ो में हम पढ़ते हैं। उसके अलावा तो आपसे पूछा जा रहा है ये सिल्ट है, ये बेसिकली क्या है, नवपाषाणकालीन क्या है? तो ये है एक उपकरण और इमेज के माध्यम से भी हम इसको देख लेते हैं। तो ये देख सकते हैं आप, ये है सिल्ट, जो कि एक आप कुल्हाड़ी की शेप में मान सकते हैं या फावड़े की शेप में मान सकते हैं। ये एक उपकरण है जो कि नियोलिथिक एज यानी कि नवपाषाणकालीन एज में एक हथियार के रूप में यूज किया जाता था, उपकरण के रूप में इसका यूज किया जाता था। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन किंगडम फंगाई से संबंधित नहीं है, यानी जो फंगी किंगडम है उससे रिलेटेड नहीं है। तो यहाँ पर म्यूकर, एस्पर्जिलस और राइजोपस ये सभी किंगडम फंगी से रिलेटेड हैं और यहाँ पर सही आंसर होगा युगलिना। तो जो युगलिना है वो किंगडम फंगी से संबंधित नहीं है। तो ये हमारे आज के इम्पोर्टेंट टेन क्वेश्चन थे और इन सभी की PDF आपको मिलेगी हमारे TELEGRAM CHANNEL पर, और आप इसी तरीके से चैनल से जुड़े रहें। जो भी इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म होंगे, वैसे तो हमने डांस फॉर्म में ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, लेकिन जो भी नए नए क्वेश्चंस आए हैं टीसीएस पैटर्न पर, क्योंकि हर एक शिफ्ट में हमको एक क्वेश्चन देखने को मिलता है, तो उनका हम कंपाइलेशन करके जल्दी ही आपके लिए लाने वाले हैं। और साथ ही साथ ये हमारे सिक्सटीन सेट कंप्लीट हो चुके हैं और फोर सेट और बचे हुए हैं, यानी ट्वेंटी सेट हम पूरे करने वाले हैं। और ट्वेंटी सेट के बाद हम यहाँ पर यूपी जीके के क्वेश्चन करने वाले हैं, स्टैटिक प्लस जो भी करंट के क्वेश्चन होंगे वो सभी हम करने वाले हैं यूपी जीके से रिलेटेड, या तो फिर हम जो टॉपिक वाइज जीके है उसको स्टार्ट करेंगे। तो आप इसी तरीके से चैनल से जुड़े रहिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।